So hello what's up, कैसे हैं आप सब इंटर स्टार्स? हाँ जी मित्रों, तो आ गया हूं मैं आपके साथ लेके CA inter audit May 24 batch की detail. So after a rocking exam season हम रेडी हैं अपने नए audit बैच के साथ, ready to learn with fun. And before I share the details about the batch, मैं आपसे सबसे पहले रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अभी आप वीडियो के साथ जुड़े हैं तो वीडियो पे अपनी अटेंडेंस जरूर लगा दीजिएगा लाइक करके, और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है sir, before I tell about the batch, let me share a brief intro about myself. ठीक है सर, आप कौन हो? सो, मेरा नाम है Shubham Keswani. I am a chartered accountant by profession and teacher by passion. If I talk about my past background, I got all India rank 8 at CA final level, all India rank 29 at CA inter level. और दोनों ही लेवल्स में अगर मैं बोलता हूं ना मेरी रैंक का श्रेय किसी एक सब्जेक्ट को जाता है तो भाई साहब वो है audit. यानी एक ऐसा सब्जेक्ट जहां पे most of the students found it difficult to score forties, मेरी दोनों बार एग्जेम्पशन आई, दोनों बार एग्जेम्पशन आई। और कई बच्चे सर सोचेंगे आपकी सीए फाइनल में सर 71 मार्क्स आए audit में, आपने किससे पढ़ा? The one and only Shubham Keswani sir से पढ़ा। तो ये एक बहुत ही अच्छा हमारा रिश्ता बना हुआ है audit के साथ। कहीं ना कहीं I know how to get the best of the best marks in auditing, and यही सीक्रेट्स हम इस बैच में शेयर करके चलते हैं आपके साथ। क्या बात कर रहे हो sir. Even my 3 years of articleship was in EY, कई सारे वेराइटी ऑफ मैंने क्लाइंट्स करे, and I practically saw how audit is done in the practical world. तो जितनी भी मेरे इंस्टेंसेस होंगे, जितनी भी मेरी लर्निंग्स होगी, वो भी मैं आपके साथ इस बैच में शेयर करता हुआ चलूंगा। Plus I did my BCom honours from SRCC. So वो जो टॉपर्स के ट्रिक्स होते हैं, जो टॉपर्स के सीक्रेट्स होते हैं कि भाई लास्ट डे पे टॉपर्स रिवाइज कैसे करते हैं, वो भी आप इस बैच में सीखते हुए चलेंगे। प्लस कई सारे सीक्रेट्स तो भी मैं आपके साथ शेयर भी करता हुआ चलूंगा, किस तरह से हमने आपका ये पूरा बैच प्लान किया है। So what will be our approach sir, ध्यान से समझना, हमारी अप्रोच होगी ब्लेंडेड अप्रोच। ब्लेंडेड का मतलब क्या है सर? ब्लेंडेड का मतलब है we will do understanding of the topic first. सबसे पहले हम टॉपिक के साथ कंफर्टेबल होंगे। जब एक बार हम टॉपिक के साथ कंफर्टेबल हो गए, मैं फिर एक लेवल आगे लेके चलूंगा। सर ये एक लेवल आगे क्या है? चीजों को सीखना, चीजों को लर्न करना, so that you are able to recall in the exams. मैं आपको एक बात बताता हूं, audit जो समझने का प्रक्रिया है ना, वो बहुत आसान है, बहुत सरल प्रक्रिया है, आप आराम से सीख जाओगे, आराम से समझ जाओगे। बट चैलेंज कहां आता है ना बच्चों को, वो आता है एग्जाम में लिखने में। जब आईसीएआई आपसे एक्सपेक्ट करता है आप 4 पॉइंट्स लिखो, 5 पॉइंट्स लिखो, वो 5 पॉइंट्स रिकॉल करने में दिक्कत आती है। तो वहां आपको काम आएंगी फन मेमोरी टेक्निक्स, एंड ये मेमोरी टेक्निक से कैसे अच्छे अच्छे रिजल्ट्स आए हैं वो भी आपको इस वीडियो में पता चलता चलेगा, तो मजा आ जाएगा। ठीक है सर। प्लस मैं आपके साथ करता चलूंगा डेली रिवीजन, यानी जैसी हमारी क्लास कंप्लीट होगी, मान लो 2.5 घंटे की क्लास है, आफ्टर एवरी 2.5 आवर्स की क्लास हम उस पूरी क्लास को 15 से 20 मिनट में एकदम बढ़िया वाला रिवाइज कर लेंगे, और वो रिवीजन आपको आपके गूगल ड्राइव में मिल जाएगी। तो जब भी आप चाहो उस क्लास को पूरा का पूरा रिवाइज कर सकते हो, उस टॉपिक को फटाफट रिवाइज कर सकते हो, रिकॉल कर सकते हो, फिर एक बार सेल्फ करके उस पर आप कमांड पा सकते हो। तो this approach has been really successful till now and एकदम बढ़िया तरीके से सब कुछ हो जाता है। ठीक है सर। प्लस सर इस बैच का स्केड्यूल क्या रहेगा तो ध्यान से समझना, we are starting with this batch on fifth of December. Yes, ठंडी शुरू हो रही है और audit का बैच भी शुरू हो रहा है, तो मजा आ जाएगा। ठीक है सर, फिफ्थ ऑफ दिसंबर से लेके फिफ्टींथ ऑफ फरवरी तक ये बैच चलेगा। अराउंड टू मंथ्स का हम इस बैच को मान के चल रहे हैं। So around fifty to sixty sessions will be there of two point five hours each. क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। प्लस ये बैच रहेगा हमारा मंडे टू सैटरडे, मोस्टली हम ट्राई करेंगे मंडे टू सैटरडे लेंगे। एंड संडे को क्या रहेगा सर? संडे हमारा टेस्ट रहेगा। तो जो भी हमने मंडे टू सैटरडे पढ़ा उसका टेस्ट आप क्या दोगे? संडे को दे दोगे, तो आपको ना संडे को कंफर्ट आ जाएगा। Yes sir, now we are ready, now we are ready. तो जो चीज आपने हमको पांच छह दिन में पढ़ाई, अब हमने संडे को उसका टेस्ट दे दिया, तो अब हम रेडी हो गए। अब हमको एकदम बढ़िया कॉन्फिडेंस आ गया कि हम चीजें लिख पाएंगे एग्जाम हॉल में। क्या ये पॉइंट समझ आया? हाँ सर। तो अब जब टेस्ट की बात हो ही रही है तो एक बार टेस्ट सीरीज भी समझ लो। सर टेस्ट सीरीज कैसे रहेगी? हम आपके वीकली टेस्ट कंडक्ट करके चलेंगे और जो भी वीकली टेस्ट होंगे उसका आपको जो कहते हैं ना रिजल्ट, वो भी हाथों हाथ मिल जाएगा। सर इतनी फास्ट चेकिंग? हाँ, क्यों सर? क्योंकि हमने एकदम रेवोल्यूशनलाइज कर दिया checking with test checking guidance videos. क्या है सर ये? जैसे ही आपका टेस्ट होगा हम कनेक्ट करेंगे जूम पे, हम सब कनेक्ट करेंगे जूम पे, हम होंगे रूबरू, जहां मैं आपके साथ शेयर करूंगा मार्किंग स्कीम। मार्किंग स्कीम में मैं आपको बताता चलूंगा इस पॉइंट का इस वर्ड का एक नंबर, इस पॉइंट का इस वर्ड का आधा नंबर, इस पॉइंट का इस वर्ड का एक नंबर, और जैसे ही वो पंद्रह से बीस मिनट का सेशन खत्म होगा आपके सामने आपका स्कोर होगा और आपको पता चल जाएगा आप कहां स्टैंड करते हो। एंड ट्रस्ट मी, अगर आपने चीजों को क्लास में ठीक से सुना होगा, मेरे साथ क्लास में पार्टिसिपेट किया होगा, आपके सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट नंबर कहीं नहीं गए, आराम से आ जाएंगे। और वो जो कॉन्फिडेंस के लिए बच्चे तरसते रहते हैं ना कि सर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, वो कॉन्फिडेंस आप हर हफ्ते पाओगे, हर हफ्ते वो कॉन्फिडेंस घर लेके जाओगे। क्लियर है पॉइंट? Yes sir. प्लस कई बच्चे सोचेंगे सर इवैल्यूएशन करके भी कुछ मिले तो मजा आए, तो मैंने उसका भी इंतजाम कर रखा है। फुल कोर्स मॉक टेस्ट की विद इवैल्यूएशन मिलेगा। इस बार भी जो नवंबर तेईस के बच्चे थे हमने किया था, उससे पहले जो मई तेईस के बच्चे थे उनके लिए भी किया था, तो इस बार भी जितने भी बच्चे एनरोल करेंगे सबको ये फैसिलिटी मिलेगी। So don't worry about it. क्या ये पॉइंट क्लियर है? हाँ sir. Now let's discuss about the best thing about this batch, that is that is the coloured notes and question bank. जो आपके audit नोट्स हैं, मैं एक बात बताता हूं, सच सच बोलूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगा, कोई फायदा नहीं है तीन सौ, चार सौ, पांच सौ, छह सौ, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, हजार पेज समझने का अगर आप उसको वन पॉइंट फाइव डेज में रिवाइज ना कर पाओ। What is the benefit of learning so much that you are unable to revise in the one point five days? क्या ये बात समझ आती है?
हाँ सर। तो जो टॉपर है, जो रैंकर है, जो एग्जेम्पशन होल्डर है, वो एग्जेम्पशन क्यों ला पा रहा है? क्योंकि उसने हर चीज को 1.5 डेज में रिवाइज किया। एंड 1.5 डेज को तभी रिवाइज किया जा सकता है जब चीजें कंसाइज हो, ना कि चीजें फैली हुई हो। तो I have actually concise the things without compromising on your learnings, without compromising on the coverage. Sir एक बार नोट्स दिखाओ ना, एक बार हमको ये नोट्स दिखाओ ना, कैसे आपने 210 पेजेस में इनको कंपाइल किया है। So here comes the first look of our audit notes. जैसे एक रैंकर के नोट्स होते हैं, ब्लैक में आपको हेडिंग मिलेगी, ब्लू में आपको कंटेंट मिलेगा, और जितने कीवर्ड्स हैं audit में सारा मामला कीवर्ड्स का है, ये कीवर्ड्स आपको मिल जाएंगे रेड में। So it will be very easy, it will be very faster for you to revise the things. Plus ये सारे कीवर्ड्स आपको क्लास में ही ध्यान हो जाएंगे, क्लास में ही लर्न हो जाएंगे, उसमें कोई घबराहट नहीं होगी। अब कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर हमें नोट्स में ये कैसे पता चलेगा कौन सी चीज इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज पहले आईसीएआई ने पूछ रखी है। तो सपोज ऐसा कोई चीज रहती है जो पहले आईसीएआई ने पूछ रखी है, फॉर एग्जाम्पल ये वाला topic, how the auditor ensures financial statement don't mislead anyone. अब वो ये सब चीजें सेटिस्फाई करता है, इसको हम नोट्स बना के एकदम प्यारी मेमोरी टेक्निक के साथ याद भी करते हैं। अब आपको कैसे पता चलेगा ये इंपॉर्टेंट है? अगर आप देखो तो यहां पे रेफरेंसिंग कर रखी है एमटीपी अक्टूबर 21, यानी आपने सिर्फ क्लास के साथ एक बार क्वेश्चन बैंक करना है, उसके बाद आपको शायद क्वेश्चन बैंक को देखने की भी जरूरत ना पड़े। क्यों? आपका क्वेश्चन साथ साथ हो गया। आपका audit में बेस्ट पार्ट यही है, जो भी केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आता है वो कंटेंट में से आता है। तो अगर आपको पता है इस कंटेंट पे क्वेश्चन आया हुआ है तो ऑटोमेटिकली आपका क्वेश्चन बैंक कवर हो गया। यही पॉइंट मैं आपको कहने की कोशिश कर रहा था। अगर 1.5 डेज में रिवाइज कर जाओगे तो हीरो बन जाओगे, स्टार बन जाओगे। इतनी सी बात समझने वाली है। क्या ये पॉइंट क्लियर है? हाँ सर समझ गए, हाँ सर समझ गए, हाँ सर समझ गए। So these are the coloured notes that will be available to you. और अगर आप देखो, देखना चाहो, हमने प्रॉपर आपको स्पेसिंग दे रखी है, प्रॉपर स्पेसिंग दे रखी है, प्रॉपर आपको कलर कोडिंग दे रखी है, so that it is easy for you to go through these points. बिल्कुल भी खींचा पीछी चीचे चीची कुछ भी नहीं कर रखा, ठीक है। एंड जो आपकी लैंग्वेज है पूरी की पूरी आईसीएआई वाली हमने रिटेन करके चली है। कई बच्चे सोच रहे होंगे सर आप इतना कंसाइज कैसे कर पाए? सिंपल सी बात बोलता हूं, मेहनत करके, दैट्स इट। अराउंड 2.5 मंथ्स मैंने बैठ स्पेंड करे हैं जब से आईसीएआई का मटेरियल आया था, आई थिंक जुलाई में आया था, ठीक है, आई, और मैं अगस्त में बैठ गया था क्योंकि मैंने पहले सीए फाइनल पे फोकस किया था because that's what we started with. So उसके बाद जब मैं CA Inter के नोट्स पे बैठा तो अराउंड 2.5 महीने लगे, and after 2.5 months this is the thing which is ready. एकदम सिंपल, मिनिमलिस्टिक ब्रांडिंग। एंड अगर कोई बच्चा इस किताब को पाएगा तो उसके मुंह से पता है क्या निकलेगा, वो जो देवी जी कहती हैं, so beautiful, so elegant, just looking like a wow. समझ गए सर, समझ गए सर, समझ गए। अब बात करते हैं सर क्वेश्चन बैंक की। आपका जो क्वेश्चन बैंक रहेगा, क्या सर इसमें आईसीएआई का स्टडी मटेरियल कवर होगा? क्या आईसीएआई के जो एमसीक्यूज हैं वो कवर होंगे? क्या आईसीएआई के जो केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यूज हैं वो कवर होंगे। क्या आईसीएआई के जो पास्ट एग्जाम के क्वेश्चंस हैं, जो पास्ट आरटीपी के क्वेश्चन है, सीए स्टूडेंट क्या चाहता है, यही सब तो चाहता है। जो पास्ट एमटीपी के क्वेश्चन है, सर ये सब करवाओगे? तो मैंने कहा आओ आओ आपको एक बढ़िया वाला सैंपल दिखाया। तो आईसीएआई ने क्या कर रखा है ना, इस बार पूरी वैरायटी ऑफ क्वेश्चन दी है और हमने क्या किया, अलग अलग करने की जगह एक साथ आपको दिया। यानी सपोज हमने audit ऑफ बैंक्स करके चैप्टर नोट्स में से कंप्लीट किया, अब हम क्लास के साथ साथ ही इसका क्वेश्चन बैंक निपटा लेंगे, कोई अलग से झंझट रखने की जिंदगी में जरूरत ही नहीं है। यानी टेस्ट और अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चंस करें, ठीक है सर, ये सारे क्वेश्चंस हमने क्लास में निपटा लिए। फिर मैंने आपको केस स्टडी भी यहीं यहीं करा दी, अलग से कोई बुकलेट की जरूरत ही नहीं है। जो आईसीएआई की केस स्टडी है वो भी यहीं पे कर ली, केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू। फिर जो छोटे छोटे प्यारे प्यारे एमसीक्यू थे, ये सारे एमसीक्यूज का कंटेंट आपके नोट से ही आएगा, तो आप फट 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 जवाब भी दे जाओगे। ओ my God, correct incorrect भी साथ साथ। और द बेस्ट पार्ट, जितने भी past exams, RTPs, MTP, study material के क्वेश्चंस हैं वो भी आपको यहीं साथ साथ मिल जाएंगे। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। और एक बात और बोलूं सर, बताओ, जैसे मैंने कीवर्ड्स को नोट्स में रेड कर रखा है ना, for your faster coverage of the question bank, जितने भी कीवर्ड्स हैं, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं फॉर फास्टर रिवीजन, उनको यहां पे भी बोल्ड कर रखा है, ठीक है। तो यहां पे भी आपको फिर वो दिक्कत नहीं आएगी, यहां पे भी आपकी चीजें एकदम स्मार्टली हो जाएंगी। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, ये बात समझ आती है। गलती से मेरे से ना थोड़ा सस्पेंस खुल गया था, अभी सस्पेंस के लिए रुको। अब सर एक बात बताओ, बैच तो हम ले लेंगे और बैच वर्चुअल रहेगा, चाहे लाइव हो चाहे रिकॉर्डेड, आप डाउट सॉल्व करते हो भाई साहब? हाँ, that also a good thing कि हम जितने भी डाउट्स होते हैं सारे के सारे Telegram पे आपके लेके चलेंगे। पर्सनल आपको डाउट सपोर्ट नंबर मिलेगा, मैंने किसी को डेलीगेट नहीं कर रखा। I will be personally taking your doubts, so you will get my personal number and doubt support will be available over Telegram. एक बार समराइज कर लेते हैं मैंने आपको अब तक क्या क्या बताया, ठीक है सर। सबसे पहले तो भाई साहब फन लर्निंग एक्सपीरियंस रहेगा, बिल्कुल भी आपको audit में बोरिंग बोरिंग नहीं आएगा, क्योंकि हमारी फन मेमोरी टेक्निक्स आपका संभाल के रखेंगी, ठीक है सर। दूसरी चीज, जो भी आप सीखोगे उस पर कॉन्फिडेंस पाने के लिए there is a test series included with this batch, तो उसकी भी टेंशन नहीं है। कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज होगी आईसीएआई स्टडी मटेरियल्स की विद कंसाइज मटेरियल, सो आप कह सकते हो कॉम्प्रिहेंसिव कम कंसाइज कवरेज, ठीक है सर। डाउट सपोर्ट मिलता चलेगा, नोट्स एंड क्वेश्चन बैंक रहेंगे। तो सर कमी किस चीज की है? बस आपकी, बस आपकी कमी है, आपको बस साथ जुड़ना है। मैं तो हूं यहां, मटेरियल भी है यहां, जैसे ही हम दोनों साथ जुड़ेंगे फिर सर मैजिक होगा, फिर मैजिक होगा। तो मैं सबसे पहले बता देता हूं मैजिक कैसे होगा। तो options which are available right now are live at home and recorded. जो लाइव एट होम है उसमें हंड्रेड परसेंट बैकअप मिलेगा, तो कल को अगर आप लाइव मिस भी करते हो तो भी आपके पास बैकअप अवेलेबल रहेगा। बट मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर लाइव ले रहे हो तो प्लीज डिसिप्लिन मेंटेन करके चलना। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। इवन अगर रिकॉर्डेड ले रहे हो तो भी डिसिप्लिन मेंटेन करके चलना। देखो पॉइंट क्या है ना यार, देखो बैच की फीस कितनी? पांच हजार रुपए। Do you think 5000 is a big deal for a person to pay? The answer is no. What is the big deal? Sir, the big deal is the discipline. आप ध्यान से सोचो, थोड़ा बड़ा सोचो। मैं अगर आज आपके साथ जुड़ रहा हूं ना एज अ फैकल्टी, मेरा टास्क audit पढ़ाना तो है, आपको ऊपर लेके जाना तो है, बट आप कई बार सोचोगे सर इस बंदे ने एसआरसीसी किया, इसकी दो बार रैंक आई, ईवाई से आर्टिकलशिप करी। मैं इवन आपको अपना मैरिको का जॉब का एक्सपीरियंस भी बताऊंगा जहां मुझे थर्टी लैक्स का पैकेज मिला था। ये सब कैसे आता है? बड़ा सोच के आता है। तो मेरी पूरी कोशिश रहेगी आपको डिसिप्लिन में रखने की, बट आपको भी अपनी तरफ से ये फायर रखनी पड़ेगी, इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। क्या आप ये कमिटमेंट करने को रेडी हैं? अगर रेडी हो तो ही साथ जुड़ना, ठीक है? ठीक है सर, करेंगे सर, कमिटमेंट करेंगे। So this is the fees right now, it is five thousand in the pre book offer. तो ये बात समझ के चलो। अब कई बच्चे सोचेंगे सर बड़े बड़े वादे कर रहे हो, ये वादे पूरे होते हैं कि नहीं होते? आपके प्रीवियस रिजल्ट्स क्या आते हैं? तो मैं एक बात सच्ची बोलता हूं, भगवान की दया से और स्टूडेंट्स के एफर्ट से जो लास्ट रिजल्ट आए थे, even I was shocked with that. तो मैं आपके साथ एक बार शेयर कर रहा हूं, दिल थाम के बैठना, ऐसे एकदम चौंकना नहीं, ठीक है? सो these were the, मैं इनको फैब्यूलस नहीं बोलता, मैं इनको बोलता हूं फंटेब्यूलस रिजल्ट। सर क्यों? Because this is what learn with fun is all about. आप बचपन में सोचो, जब आप स्कूल में थे, कभी आपने फेल होने का टेंशन ली? नहीं सर, हमेशा 70%, 80%, 90%, 100% का सोचते थे। क्यों? क्योंकि आप एकदम बेखौफ तरीके से पढ़ते थे, एकदम अटेंशन के साथ पढ़ते थे, क्लास के साथ टेस्ट वगैरह देते हुए चलते थे, तो सब कुछ एकदम बढ़िया होता था, तो रिजल्ट्स भी एकदम बढ़िया आते थे। So this was our first batch. जैसा आप देख सकते हो, मेरी भावना दिख रही होगी कि मेरी भावना मतलब जो मेरी खुशी है वो दिख रही होगी कि कहीं ना कहीं she was the top scorer, Bhavna Sharma 85 marks, and I call them the stars of audit. जैसे आपको मैं बोलता हूं ना इंटर स्टार, इतनी छोटी एज में ये मेच्योरिटी लाना आसान नहीं है। तभी मैं अपने जितने भी इंटर स्टूडेंट्स होते हैं उनको इंटर स्टूडेंट नहीं कहता, इंटर स्टार्स कहता हूं। तो these were the stars of audit. Bhavna Sharma 85 marks, Pranshi Gupta 84 marks. इसकी तो स्टोरी अलग है, इन्होंने तो पहले कहीं और audit क्लास ली थी, ठीक है, वहां इनको शायद समझ सब आया बट गया कुछ नहीं। तो when she came to me, she came to me in around April, April first week में she took the around I think the batch of audit. And उसके बाद आप देख सकते हो 84 मार्क्स आए। एंड जब इनका कॉल आया था ना मेरे पास, मतलब आंसू आ गए थे आंखों में से, ठीक है, कि किस तरह से चीजें अच्छी हो सकती हैं किसी के लिए। एंड इनकी पता है क्या आई थी, ऑल इंडिया रैंक 18, ठीक है। सो audit और ऑल इंडिया रैंक का बहुत अच्छा रिलेशन चलता है। इसी तरह कनिष्का सिंगल का आप देख सकते हो 80 मार्क्स प्लस एक कली अग्रवाल और हैं जिनके 79 मार्क्स आए थे एंड इनकी थी ऑल इंडिया रैंक 16। अभी नवंबर 23 के एग्जाम्स हुए हैं, अगेन आई से ऑलमाइटी की ब्लेसिंग्स रही, बच्चों ने अच्छा हार्डवर्क किया, बच्चों ने अच्छी मेहनत करी है, सब कुछ एकदम बढ़िया रहा, तो और बेहतर रिजल्ट्स निकल के आएंगे। That's it, that's it sir. So where you can enroll, you can visit bbvirtuals.com. एक बार मैं आपको समझा भी देता हूं कैसे रहेगा। सो आप टाइप करेंगे अपने ब्राउजर में bbvirtuals.com। यस सर, यहां पे आप जाएंगे वीडियो लेक्चर्स में, वीडियो लेक्चर्स में आप जाएंगे अपने CA Inter में। CA Inter में अगर आप देखेंगे तो इंटर में आपको मिलना चाहिए audit एंड एथिक्स, ठीक है, audit एंड एथिक्स करके मिलेगा। Audit एंड एथिक्स पे आप क्लिक करेंगे, यहां पे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा, आपको कौन सा ऑप्शन लेना है। अगर आपको गूगल ड्राइव लेना है, मोबाइल में या फिर लैपटॉप में, तो आप गूगल ड्राइव का ऑप्शन चूज करो। अगर आपको लाइव लेना है तो आप लाइव एट होम देखो, और लाइव एट होम आपको मोबाइल में भी मिलेगा प्लस आपके लैपटॉप में भी मिलेगा, ठीक है sir, with hundred percent backup. Plus अगर आपको पेन ड्राइव चाहिए, आपके पास नेट की फैसिलिटी नहीं है तो आपको पेन ड्राइव लेनी पड़ेगी, बट पेन ड्राइव में एक बात ध्यान रखना, जब बैच खत्म हो जाएगा तब आपको पेन ड्राइव मिलेगी। क्या ये पॉइंट क्लियर है? हाँ sir. So here you can enroll, this is what I have already shared. And who should join this batch? अगर आप मिनिमम 60 प्लस का सोच रहे हो, अगर आप मिनिमम 60 प्लस का सोच रहे हो तो तभी आना दोस्त, वरना तो देखो यार 40-50 तो मुझे लगता है कि मतलब वैसे भी शायद आ ही जाए। तो मिनिमम अगर 60 प्लस का सोच रहे हो तो तभी आना। And yes, let's begin the journey of let's learn with fun, because I believe in one thought, खुशी से पढ़ेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। कोई भी आपके डाउट्स है, कोई भी आपको कुछ पर्सनली अगर कुछ चीज पूछनी है तो मैं आपको एक ईमेल आईडी दे रहा हूं, आप उस पर अपना, अ, मैसेज कर सकते हैं वो doubt. I think audit class C A inter at Gmail dot com रहेगी, एक बार मैं चेक कर लेता हूं, इसी पे हम आपके क्वेरीज और डाउट्स ले लेंगे। Yes, audit class C A inter, audit class C A inter at the rate Gmail dot com, ठीक है। सो सी यू ऑल। और मैं एक ही बात बोलूंगा सर, क्या वापस, चाहे audit पढ़ो चाहे कोई और भी सब्जेक्ट पढ़ो, खुशी से पढ़ो, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे। अभी तक अगर वीडियो पे अटेंडेंस नहीं लगाई तो जरूर लगा देना लाइक करके, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe for more such video. See you all in the batch.